अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मारूख है और dukan.pk के ऊपर अब हम सीरीज़ ऑफ वीडियो स्टार्ट करेंगे जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से dukan.pk came into being, what is dukan.pk, what is the idea behind dukan.pk, dukan.pk के फीचर्स क्या हैं और किस तरह से आप dukan.pk से फ़ायदा उठा सकते हैं। पिछले साल जब कोरोना की वजह से लॉकडाउन लगा तो ऑब्वियसली बाज़ार बंद हो गए, लोगों का बाहर जाना मुश्किल हो गया, तो बिजनेसेस में भी काफ़ी लॉस देखा गया। लेकिन पिछले एक साल में हमने ये भी देखा है कि ई कॉमर्स में 400% तक का इजाफा हुआ है। Obviously local sellers had to face a lot of problems as well, और इट वाज इम्पॉर्टेंट कि ऐसे वक्त में वो सेलर्स जिनके पास ना तो टेक्निकल एक्सपर्टीज़ हैं एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म बनाने के लिए या फिर उनके पास उतने पैसे नहीं हैं एक प्लेटफॉर्म ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म बनाने के लिए, तो उनके लिए कुछ किया जाए और उनके लिए एक ईजी एक्सेसिबल सोल्यूशन हो जिसकी वजह से वो एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म भी बना लें और उनकी सहूलत भी हो जाए। तो इस आइडिया के साथ dukan.pk केम इनटू बीइंग और पिछले साल से फिर dukan.pk पे काम करना शुरू किया गया और officially dukan.pk was launched in January 2021. So this was a little background about dukan.pk. Now what is dukan.pk? Dukan.pk एक ऐप है, it's a platform through which sellers, चाहे वो किसी भी किस्म के हों, या आप कोई स्टार्टअप है आपका, आप कपड़े बेचती हैं या फिर आप खाना बना लेते हैं अच्छा, या फिर आपका कोई किराना स्टोर है, आप किसी भी किस्म का आपका कोई बिजनेस है, आप सेलर हैं, आप अपनी वेबसाइट बना सकते हैं इस ऐप के ज़रिए। आपने सिर्फ dukan.pk की ऐप डाउनलोड करनी है और 29 सेकंड्स में आपकी मुकम्मल वेबसाइट बन जाती है with all the features integrated in it जो आपको वेबसाइट बनाने के लिए चाहिए होता है। चाहे वो आपकी इन्वेंट्री मैनेजमेंट हो, Sales Report हो, खाता रजिस्टर हो या फिर पेमेंट मेथड्स हों, वो भी हमने सारे इसमें इंटीग्रेट किए हुए हैं। इनफैक्ट इसमें हमने एक डिलीवरी सर्विस भी इंटीग्रेट किए हुए हैं, क्योंकि ये ऐप बनाते वक्त we had our minds clear कि जो जो मसले एक सेलर को आते हैं वेबसाइट बनाने में, वो सारे मसले हमने सॉल्व करने हैं। तो इस ऐप के अंदर सारे फीचर्स इंटीग्रेटेड हैं और बस 29 सेकंड्स में आपकी एक मुकम्मल वेबसाइट बन जाती है। स्टार्टिंग ऑफ सबसे पहले आपने ये ऐप डाउनलोड करनी है। ये आप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं और आप ऐप स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। स्पेलिंग्स इसके हैं dukan.pk। एक बार आपने ये ऐप इंस्टॉल कर ली तो आपको ऑप्शन आएगा कि आप अपनी कौन सी लैंग्वेज इसमें रखना चाहते हैं। आप लोग चूज कर सकते हैं language, we have Urdu, English and Roman as well. आपको पहली स्क्रीन शो होगी जिस पर लिखा आएगा क्रिएट वेब स्टोर या फिर लॉगिन की। आपने क्रिएट वेब स्टोर पे क्लिक करना है और वहाँ पे फिर आपको नेक्स्ट स्क्रीन पे आएगा enter your name and mobile number. अब मोबाइल नंबर आपने वो डालना है जिस जिससे आप दुकान अपनी रजिस्टर करना चाहते हैं और जो एग्जिस्टिंग नंबर आपके फ़ोन के अंदर है, क्योंकि आगे जाके लॉगिन के लिए आपका यही नंबर यूज़ होगा। Now when you have entered your name and your number, आपको एक वेरिफिकेशन कोड आएगा उसी नंबर के ऊपर। फिर वो 4 डिजिट नंबर जो आपको अपने फ़ोन पे आएगा, आपने वो एंटर करना है और कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। दूसरी स्क्रीन पे आपको आएगा कि what is the name of your store and choose your web link. तो जो भी आपके स्टोर का नाम है, जिस नाम से आप अपना बिजनेस रन कर रहे हैं, वो आप नेम एंटर करेंगे और नीचे वेब लिंक में जो भी आप वेबसाइट का नाम रखना चाहते हैं वो आप एंटर करेंगे।
फिर नेक्स्ट स्क्रीन पे आपको आएगा कि स्टोर डिटेल्स आपने एंटर करनी है। सबसे पहला ऑप्शन आपको आ रहा है स्टोर टाइप का, तो आप ये एरो क्लिक करेंगे जिससे क्लिक करके ड्रॉप डाउन आएगा। तो आपको डिफरेंट कैटेगरीज शो होंगी जिसमें फूड है, ऑनलाइन स्टोर, होम सेलर है, फार्मेसी विद फिजिकल शॉप है, रिटेल ग्रोसरी स्टोर और डिस्ट्रीब्यूटर है या फिर अदर है। तो आपने अपनी बिजनेस की ऑब्वियसली कैटेगरी देखते हुए क्लिक करना है। फॉर एग्जांपल अगर आपका खाने का बिजनेस है तो आप फूड क्लिक करेंगे, अगर आपका कोई ऑनलाइन ऑनलाइन स्टोर है या फिर आप होम सेलर हैं तो आप होम सेलर वाली कैटेगरी को क्लिक करेंगे एंड फर्दर ऑन। नेक्स्ट आपको स्टोर एड्रेस की ऑप्शन आ रही है। इसमें जो भी आपका एड्रेस है, मौजूदा एड्रेस है स्टोर का, वो आप एंटर करेंगे। And next option is of city, तो जिस सिटी में भी ऑब्वियसली आप रिजाइड कर रहे हैं आप इसमें वो एंटर करेंगे। फिर आपको ऑप्शन आ रही है शॉप टाइमिंग्स की। इसमें दो ऑप्शंस हैं आपके पास, अवेलेबल 24 आवर्स या फिर स्पेसिफिक टाइमिंग्स। तो आपने ऑब्वियसली अगर आप नौ सुबह नौ से रात नौ बजे तक खाली स्टोर चलाते हैं तो आप स्पेसिफिक टाइमिंग्स को क्लिक करेंगे। जब आप स्पेसिफिक टाइमिंग्स पे क्लिक कर देंगे तो आपको दो ऑप्शंस शो होंगे, ओपनिंग और क्लोजिंग के। ओपनिंग का मतलब है कि आप अपना बिजनेस स्टार्ट कितने बजे करते हैं और क्लोजिंग का मतलब है कि आप उसको ख़त्म कितने बजे करते हैं। तो ओपनिंग के और क्लोजिंग के अकॉर्डिंगली आप अपने टाइम्स एंटर करके कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट स्क्रीन पे आपसे आपके स्टोर की लोकेशन मांगी जाएगी, तो आपने जो भी आपकी लोकेशन है उसको क्लिक करना है और कंटिन्यू का बटन दबाना है। लोकेशन एंटर करने के बाद आपको स्क्रीन शो होगी कंग्रेचुलेशंस या फिर मुबारक होगी कि आपका वेब स्टोर क्रिएट हो चुका है और अब आप कंटिन्यू करके अपनी दुकान स्टोर पे लॉगिन कर सकते हैं।